ये कहानी एक कमपनी की है जो काफी घाटे में जा रही थी कमपनी का मालिक और कर्मचारी इस बात से काफी परेशान थे क्यूंकि कमपनी की ग्रोथ के साथ साथ उनकी ग्रोथ भी रुकी हुई थी एक दिन उस कमपनी के मालिक ने कमपनी के गेट पर एक नोटिस लगा दिया जिस पर लिखा था कल रात उस कर्मचारी की मौत हो गई जिसकी वज़े से इस कमपनी की और आपकी ग्रोथ नहीं हो पा रही थी और शोप मनाने के लिए हम सभी एक घंटे बाद आडिटोरियम में मिलेंगे ये बात सुनकर सभी कर्मचारी थोड़ा दुखी भी थे और खुश भी थे दुखी इसलिए थे क्यूंकि उनके साथ का ही कोई अब इस दुनिया में नहीं रहा लेकिन वो इस बात से खुश भी थे कि अब वो व्यक्ती नहीं रहा जिसकी वजह से उनकी और उनकी कमपनी दोनों की ग्रोथ नहीं हो पा रही थी और हर कर्मचारी ये भी देखना चाहता था कि आखिर वो व्यक्ती था कौन एक घंटे बाद सभी कर्मचारी ओडिटोरियम में पहुँच रहे ओडिटोरियम में एक कौफन रखा हुआ था और बारी बारी से सभी कर्मचारीों को उस व्यक्ती को देखने का मौका मिला लेकिन जब भी कोई कर्मचारी उस कौफन के अंदर देखता तो वो मायूस हो जाता और सर जुका कर वहां से चला जाता उस कौफन के अंदर एक आइना रखा हुआ था जो कोई भी उसके अंदर देखता तो उसे अपना ही चहरा नजर आता उस coffin में खुद को देख कर कर्मचारी ये बात समझ गए कि company की growth किसी और की नहीं बल्कि उन्हीं लोगों की वजह से कम हो रही है जो उस company में काम करते हैं ये छोटी सी कहानी हमें ये बात सिखाती है कि हमारी असफलता और हमारे failure का कारण कोई और नहीं बल्कि हम खुद हैं अगर हम अपने काम में अपना 100% effort नहीं देंगे तो हमारी growth कभी हो ही नहीं सकती काम चोरी किसी भी इनसान को life में कभी भी आगे नहीं बढ़ा सकती